हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं दुर्गेश जायसवाल, स्वागत है आपका हमारे channel E-Learning With Durgesh पे। आज हम लोग सौरमंडल का भाग दो पढ़ेंगे और हम लोग जो विश्व भूगोल पढ़ रहे हैं ये पूरी तरह से NCERT पैटर्न पे है, क्योंकि आपको भी पता है कि हम NCERT पैटर्न ही पढ़ाने में विश्वास रखते हैं। तो सामान्य अध्ययन की सीरीज में आज हम लोग NCERT का जो ज्योग्राफी का था वो सेक्शन नंबर टू माने पार्ट टू अर्थात सौरमंडल का भाग दो पढ़ेंगे। इस भाग दो में हमने पहले जाना था ग्रह क्या है, तारा क्या है, उपग्रह क्या है, क्षुद्र ग्रह किसे कहते हैं, उपग्रह किसे कहते हैं, प्राकृतिक उपग्रह क्या है, इन सभी तथ्यों के बारे में एक क्रमवार चर्चा किया था जो कि NCERT के बुकों में, NCERT की किताबों में जो दिया गया था। लेकिन अब हम लोग उसके ठीक आगे बढ़ेंगे और उससे अन्य तथ्यों को एक एक करके चर्चा करेंगे। तो जो सबसे पहला टॉपिक हमें पढ़ना है उसका नाम है सूर्य, जिसे आप कहते हैं सन। ये सूर्य, इसी को हमें पढ़ना है, सूर्य को। तो सभी लोग फटाफट हेडिंग बना लेंगे और अपनी कॉपी कलम लेकर बैठ जाएंगे। ये क्लासेस पूरी तरह से पेड क्लास के लिए चल रही है, लेकिन अगर ये आपको भी उपलब्ध हो जा रही है तो कोई बात नहीं, आप इसे अपने सभी दोस्तों को बताइएगा E-Learning With Durgesh की ऑनलाइन क्लास के लिए, जहां पे आप six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास के बारे में जानकारी ले सकते हैं। हम क्लास शुरू करने से पहले आप लोग टेलीग्राम पे जुड़े रहिएगा, durgeshsir सर्च कर कर E-Learning With Durgesh से, फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम, ट्विटर सभी E-Learning With Durgesh है। चलिए अब हम बढ़ते हैं सूर्य की तरफ, ठीक है। तो फटाफट आप लोग हेडिंग बनाइएगा, सूर्य अर्थात सन। तो चलते हैं, आज हम लोग सूर्य पढ़ेंगे और सूर्य के लिए सभी लोग तैयार हो जाइए, अपने कॉपी पे नोट डाउन करते चलेगा। आज ये टॉपिक है वो हम लोग को पढ़ना है सूर्य अर्थात जिसे आप सन कहते हैं। देखिए सूर्य क्या है, सूर्य एक प्रकार का तारा है। सूर्य क्या हमारा एक प्रकार का तारा है और आपको भी हमने पहले से बता दिया कि सूर्य जो है अपने अक्ष पर पूर्व से पश्चिम की ओर घूमता है। किधर से किधर? ये पूर्व से पश्चिम की तरफ सूर्य क्या करता है, चक्कर लगाता है या घूमता है। ये 25 दिनों में ध्रुवीय भाग पर 35 दिनों में एक घूर्णन पूर्ण करता है। सूर्य अपने अक्ष पर सात अंश का कोण बनाता है। कितने अंश का? सात अंश का कोण बनाता है। तो अगर सूर्य को खोखला कर दिया जाए तो उसमें तेरह लाख पृथ्वियां समा सकती हैं। कितनी? तेरह लाख पृथ्वियां समा सकती हैं। ये बड़ा आश्चर्यचकित बात है, आपको जानने योग्य है कि अगर सूर्य को हम खोखला कर दें तो हमारी पृथ्वी इसमें तेरह लाख समा सकती है। और सूर्य में देखा जाए तो सूर्य में प्रतिवर्ष बारह तारामंडलों से होकर गुजरता है। सूर्य जो है प्रतिवर्ष बारह तारामंडलों से, बारह तारामंडलों से होकर गुजरता है। फिर यहाँ पे आप और एक चीज देखेंगे कि प्रत्येक माह सूर्य एक राशि से दूसरी राशि में संक्रमण करता है। इसे हम संक्रांति कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं? संक्रांति के नाम से जानते हैं। अभी बहुत सारे तथ्य आपको लिखवाते चलेंगे, वैसे जानते रहेगा। जब सूर्य मकर राशि में प्रवेश करता है उसे मकर संक्रांति कहते हैं। और आपको जानकर पता भी होगा, मैंने शुरुआत में ही बताया था कि जो सूर्य है ये गैसों का एक तरह से गोला है, ये गैसी गोला है। अगर इसमें हाइड्रोजन देखा जाए तो जो हाइड्रोजन है वो इकहत्तर परसेंट है, हाइड्रोजन इकहत्तर परसेंट और हीलियम छब्बीस दशमलव पाँच परसेंट। हीलियम कितना है? छब्बीस दशमलव पाँच परसेंट हीलियम है। अन्य जो गैसें हैं वो लगभग अन्य तत्व जो हैं वो ढाई परसेंट है। यहाँ पे हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन और ये आपका हीलियम हो गया। तो हाइड्रोजन और हीलियम से मिलकर बना है। सूर्य की जो वर्तमान आयु है, अगर सूर्य की वर्तमान आयु की बात करें तो चार दशमलव सात अरब वर्ष है। कितनी है? चार दशमलव सात अरब वर्ष आयु है। जबकि इसकी कुल आयु लगभग दस अरब वर्ष है। कितना है? दस अरब वर्ष है। और यह सूर्य पृथ्वी के सबसे नजदीक का, सबसे पास का एक तारा है। सूर्य उसके धरातल को तीन स्तर पर बांटा गया है। कौन कौन? पहला तो क्रोड, फिर विकिरण मेखला, फिर संवहनी मेखला। इन तीन भागों में बांटा गया। जबकि सूर्य के ऊपर अगर देखेंगे यहाँ पे हमको क्रोड, जिसे कोर कहते हैं, क्या कहते हैं? क्रोड या कोर कहते हैं। देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे देखिए कोर, कोर जिसे आप केंद्रक कहते हैं। फिर दूसरा विकिरण मेखला, विकिरण मेखला जिसे आप रेडियोएक्टिव जोन कहते हैं, विकिरण क्षेत्र कहते हैं। तीसरा संवहनी मेखला, ये संवहन क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। आइए इनके बारे में थोड़ी थोड़ी बातें आपको बता देता हूं। पहले हेडिंग बनाइएगा, internal structure of the sun. यहाँ पे देखिएगा आप लोग, internal structure of the sun माने सूर्य की आंतरिक संरचना। क्या लिखा आपने? सूर्य की आंतरिक संरचना। इसमें पहला लिखिएगा कोर, जिसे आप केंद्रक कहते हैं। देख रहे हैं core, C O R E, core जिसे आप केंद्रक कहते हैं। देखिए जो कोर होता है ये सूर्य का सबसे केंद्रीय भाग, देख रहे हैं ये सूर्य का सबसे यहाँ पे केंद्रीय भाग होता है। क्या होता है? ये सूर्य का सबसे केंद्रीय भाग होता है। कैसा भाग? यहाँ पे सूर्य का सबसे केंद्रीय भाग होता है, जिसका तापमान एक दशमलव पांच गुणे दस घाते सत्तर डिग्री सेल्सियस होता है। इस पर ताप पर परमाणु का विभाजन जो होता है इलेक्ट्रॉनों एवं नाभिकों में से हो जाता है, जिससे प्लाज्मा का निर्माण हो जाता है। और यहाँ पे नाभिकीय संलयन, सूर्य के केंद्र पर नाभिकीय संलयन होता है जिससे ऊर्जा प्राप्त होता है। यहीं पर नाभिकीय संलयन होता है। क्या होता है? नाभिकीय, नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया होती है, जिससे सूर्य के पास क्या होती है? उष्मा आती है, ऊर्जा आती है, मतलब हाइड्रोजन टूटकर हीलियम में बदलता है। फिर ये आपके लिए यहाँ पे जो टॉपिक हम लोगों ने पढ़ा वो आपके लिए महत्वपूर्ण था। तो यहाँ से हमने देखा केंद्रक या कोर का काम क्या है। तो एक बार आप देख लीजिएगा, यहाँ पे जो होता है यह सूर्य का केंद्रीय भाग होता है, इसका जो तापमान है दशमलव पाँच गुणे दस घाते सत्तर सेल्सियस होता है। फिर यहाँ पे प्लाज्मा का निर्माण होता है। फिर यहाँ पे आपने देखा कि सूर्य के केंद्र में नाभिकीय संलयन होता है, चार हाइड्रोजन नाभिक मिलकर एक हीलियम नाभिक का निर्माण करते हैं और इस प्रकार सूर्य के पास ऊर्जा का स्रोत जो है वो केंद्रक है। इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, यहाँ तक अगर आपके कॉन्सेप्ट या क्लियर होगा या ये बात आपको समझ में आ गई हो। आगे हम लोग देखेंगे तो आगे जब हम देखेंगे तो आगे हमें और कुछ जानने को, पढ़ने को मिलेगा। चलिए देखते हैं क्या है। इसके बाद अगला है आपका विकिरण क्षेत्र। अगला आपको क्या मिलता है? विकिरण क्षेत्र। जो विकिरण क्षेत्र है इसे विकिरण मेखला क्रोड को चारों ओर से ढके हुए, ये क्रोड क्या देख रहे हैं आप यहाँ पे ये वाली लाइन, ये चारों ओर से क्रोड को जो आ, क्या की है, ढके हुए है। इस मेखला की चौड़ाई तीन लाख बयासी हजार किलोमीटर, तीन लाख ये किलोमीटर है, ठीक है। इसकी जो चौड़ाई है, ब्रीथ जो है वो इतनी है, क्लियर। फिर क्रोड में जो उत्पन्न ऊर्जा वाहक फोटान है, यहाँ पे जो ऊर्जा वाहक है वो क्या है आपका, वो आपका फोटान है, वो क्या आपका फोटान है, वो आपका क्या है, फोटान है। एक्स तथा गामा किरणें इसकी सघन गैसीय मेखला से होकर गुजरती हैं। कहां से? ये यहां से होकर, ठीक, एक्स तथा गामा किरणें। फिर अगला है आपका, यहां से स्क्रीनशॉट चाहे तो ले लीजिएगा आप लोग जो भी साथी लाइव देख रहे हैं, क्योंकि इसे इरेज करने जा रहे हैं। फिर आगे हम लोग देखेंगे एक लास्ट बचता है कंज संवहन क्षेत्र। संवहन क्षेत्र को भी हम लोग पढ़ लेते हैं, हेडिंग बनेगा संवहन क्षेत्र। संवहन क्षेत्र में आपको क्या क्या पढ़ना है, बहुत ही आसान में। ये विकिरण मेखला को घेरे हुए, ये जो विकिरण मेखला है वह इसको क्या हुआ, पीला वाला हिस्सा देख रहे हैं, इसको घेरे हुए है। और इसकी जो मोटाई है वह एक दशमलव तीन नौ लाख किलोमीटर है, एक दशमलव तीन नौ लाख किलोमीटर है। और ये संवहनी मेखला तीसरे स्तर का निर्माण करती है। देखिए एक स्तर, दूसरा स्तर, ये तीसरे स्तर का, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ये तीसरे स्तर का निर्माण करती है। कोशिकाओं से निर्मित इस मेखला में नीचे बड़ी तथा ऊपर छोटी कोशिकाएं पाई जाती हैं, नीचे बड़ी कोशिकाएं, ऊपर छोटी कोशिकाएं पाई जाती हैं। और इन्हीं कोशिकाओं से होकर सौर ऊर्जा जो होती है वो बाहर निकलती है। जो सौर ऊर्जा है यहीं से बाहर निकलती है, कहाँ से? संवहन क्षेत्र से ऊर्जा बाहर निकलती है। तो मैं उम्मीद करता हूं यहां से आपको जो समस्या थी, जो प्रश्न थे, वो आप लोग को धीरे धीरे समझ में आ रहा होगा, धीरे धीरे क्लियर हो रहा होगा कॉन्सेप्ट। आइए अब हम लोग कुछ और तथ्य पढ़ेंगे। सूर्य के धरातल के ऊपर तीन प्रकार के मंडल पाए जाते हैं। जी इसके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और टेलीग्राम पे आप सभी जो भी लाइव देख रहे हैं वो durgeshsir सर्च करके durgeshsir सर्च करके E-Learning With Durgesh पे जुड़ेंगे और ऑनलाइन क्लास के लिए six three zero six three double four three six seven पर online class, notes, video lecture, practice and marathon class, इसके लिए आप इस पर व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। अब हम लोग जो पढ़ेंगे प्रकाश मंडल, एक इसमें आता है प्रकाश मंडल। तो प्रकाश मंडल देख रहे हैं कहाँ पे, प्रकाश मंडल जिसे हम फोटोस्फीयर कहते हैं। देखिए फोटोस्फीयर, इसे हम प्रकाश मंडल कहते हैं। माने सूर्य के धरातल के ऊपर तीन मंडल है। एक है आपका फोटोस्फीयर, क्या है फोटोस्फीयर, दूसरा आपका है वर्णमंडल, दूसरा क्या है वर्णमंडल जिसे आप क्रोमोस्फीयर कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रोमोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर जिसे कहते हैं, क्रोमोस्फीयर वर्णमंडल, ये दूसरा हो गया, ये फोटोस्फीयर पहला हो गया। तीसरा जो आपका आता है वो कोरोना है। क्या है आपका? वो है कोरोना। क्या है आपका? कोरोना। तो यहाँ पे देख रहे होंगे ये सन स्पॉट है, यहाँ पे कोरोना होल, ठीक। जो तीसरा है वो आपका कोरोना है। आइए इन सभी के बारे में एक एक करके हम लोग देखते हैं, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं आप लोग को ये जो बात है ये सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा, क्लियर। या कोई दिक्कत आपको है फिर भी तो आप पूछ सकते हैं कमेंट करके, जो लोग भी लाइव देख रहे हैं। चलिए एक एक करके पढ़ते हैं। पहले लोग पढ़ेंगे, पहले हेडिंग डालेगा फोटोस्फीयर, पहले हेडिंग डालेंगे फोटोस्फीयर। जब फोटोस्फीयर आप हेडिंग डालेंगे तो इसको लिखेंगे प्रकाश मंडल, इसे हिंदी में कहते हैं प्रकाश मंडल। हेडिंग डालिएगा प्रकाश मंडल। अब इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हम लोग पढ़ते हैं, ठीक। तो आइए आगे लिखते हैं हम लोग। अब यहाँ पे हम लोग देखना है प्रकाश मंडल। देखिए प्रकाश मंडल के बारे में थोड़ी बहुत हमें चीज़ों को आप लोग को पढ़ना होगा और यहाँ पे जानना होगा। तो जो हमारा प्रकाश मंडल, एक मिनट रुकिएगा, थोड़ा सा इरेज कर दिया जाए, एक मिनट रुकिएगा, एक मिनट रुकिएगा, इरेज कर दिया जाए सब, तो फिर आपको पढ़ाया जाए, अच्छे से समझाया जाए। चलिए चलिए, हमें पढ़ रहे थे हम लोग फोटोस्फीयर, फोटोस्फीयर पढ़ रहे थे। फोटोस्फीयर को हम क्या कहते हैं? प्रकाश मंडल के नाम से जानते हैं। जो संवहनी मेखला है, देख रहे हैं, जो संवहनी मेखला की सतह अर्थात सूर्य के धरातल से, इसे प्रकाश मंडल कहते हैं। इसका जो तापमान होता है, एक एक करके लिखते चलिएगा, वो 6000 डिग्री सेल्सियस होता है। प्रकाश कई रंगों से बना है, जिसमें से कुछ रंग प्रकाश मंडल द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। प्रकाश जो है कई रंगों से मिलकर बना है, लेकिन ये फोटोस्फीयर जो है, ये प्रकाश मंडल कुछ रंग को अवशोषित कर लेता है। जहां जहां प्रकाश मंडल द्वारा रंगों का अवशोषण होता है वहां काली रेखाएं दिखाई देती है। वहां पे क्या दिखाई देती हैं? काली काली रेखाएं देखने को मिलती हैं। इन रेखाओं को फ्रान हाई फ्रानहाफर कहते हैं। लिख लीजिएगा, जो काली रेखाएं होती हैं उन्हें फ्रानहाफर, उन्हें फ्राउनहोफर कहते हैं। और सौर कलंक इस मंडल में ही पाए जाते हैं। सन स्पॉट इसी मंडल में पाए जाते हैं। यहीं पर क्या पाए जाते हैं? सौर कलंक इस मंडल में पाए जाते हैं। और प्रकाश मंडल के सूर्य के धरातल एवं निकटतम कुछ सौ किलोमीटर में वायुमंडल भी पाया जाता है। इसी के आसपास इसके कुछ किलोमीटर में ही वायुमंडल भी पाया जाता है। तो यहाँ पे हमने देखा कि इसे फोटोस्फीयर कहते हैं, इसे प्रकाश मंडल कहते हैं। इसका जो तापमान होता है छह डिग्री सेल्सियस होता है। प्रकाश कई रंगों से बना होता है, लेकिन इसका जो कुछ रंग होता है वह फोटोस्फीयर द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है, ठीक है। और नवीनतम जो शोध हुआ है उसके अनुसार सौर कलंक की उपस्थिति पृथ्वी पर जलवायु की दशा को बहुत हद तक प्रभावित करती है। जो पृथ्वी की वायुमंडलीय दशा है ये सौर कलंक से प्रभावित करती है। जेट स्ट्रीम हवा को भी प्रभावित करती है। तो इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि जो सौर कलंक होती है वो यहीं पर होती है। फ्राउनहोफर जो था, मैंने आपको यहाँ पे बताया, काफी ये देखिए हर जगह आपको नहीं मिलती, सभी किताबों में इसका उल्लेख आपको नहीं मिलता, इसलिए इस सभी तथ्यों को आप लोग को अच्छे से पढ़ते रहना चाहिए और जानते रहना चाहिए, क्योंकि जब आप लोग को सिलेक्शन लेना है और जब आप लोग को सब कुछ बेहतर तरीके से करना है तो इन बातों को भी आप सभी को जानते रहना है। फ्राउनहोफर क्या है, एक बार आप लोग जितने लोग वीडियो को लाइव देख रहे हैं वो केवल कमेंट करके बताएं कि फ्राउनहोफर क्या है। देखिए जो फ्राउनहोफर है वो काली रेखाएं हैं और इन रेखाओं को फ्राउनहोफर कहते हैं, जहां पर काली रेखाएं दे, दिखाई देने लगती हैं। माने इस प्रकाश मंडल द्वारा अवशोषण करने के बाद प्रकाश का जहां पे काली रेखाएं दिखाई देती हैं उन्हें ही क्या कहते हैं, फ्राउनहोफर के नाम से जाना जाता है। अब यहां से हम लोग आगे देखेंगे, अगला जो आपका है उसे कहते हैं वर्णमंडल। क्या कहते हैं? वर्णमंडल। इसे हम क्रोमोस्फीयर कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? वर्णमंडल। पहले इसके ऊपर वाले के स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, तब हम लोग पढ़ेंगे। इसे कहते हैं वर्णमंडल, क्रोमोस्फीयर। यहाँ इसे कहते हैं एक वेट, इसे कहते हैं वर्णमंडल। वेट रुकिएगा, वर्ण, ये हो गया आपका वर्णमंडल। देखिए अगर वर्णमंडल की बात करें तो जो ये वर्णमंडल होता है, ये वर्णमंडल सूर्य का वायुमंडल है। ये क्या है? ये सूर्य का वायुमंडल है। ये वायुमंडल है। ये किसका वायुमंडल है? सूर्य का वायुमंडल है। और यह प्रकाश मंडल के ऊपर, यह है जो प्रकाश मंडल है, ये प्रकाश मंडल देख रहे हैं, इस प्रकाश मंडल के ऊपर है और 2000 से 3000 किलोमीटर की मोटाई में फैला है। ये कितना? 2000 से लेकर 3000 किलोमीटर की मोटाई में फैला हुआ है। यह गर्म गैसों से निर्मित है। जो गैस से बना है ये वर्णमंडल क्रोमोस्फीयर जो है ये गर्म गैसों से बना है, लेकिन गैसों का घनत्व प्रकाश मंडल के बाहर जाने पर घटता है। जो जो प्रकाश मंडल के बाहर जाएगा तो तो गैसों का घनत्व जो है वो क्या होता है, बढ़ता जाता है। अर्थात वर्णमंडल में प्रकाश मंडल की अपेक्षा गैसों का घनत्व कम लेकिन ताप अधिक होता है। घनत्व तो कम होता है लेकिन ताप अधिक होता है। तो यहाँ पे भी आप लोग को कई चीजें पढ़ने को मिलेगा। जैसे आपने आगे पढ़ा होगा कि वर्णमंडल में गैसों के उड़ते प्रवाह को स्प्क्लीन कहते हैं, स्विप क्विल लिख लीजिएगा, स्विप क्ली कहते हैं, स्विप क्लू, स्विप क्लू कहते हैं। मतलब वर्णमंडल में जो गैस के उठते प्रवाह, जो वर्णमंडल में गैसों के जो प्रवाह उठते हैं, गैसों के जो प्रवाह उठते हैं उन्हें स्विप स्विक्विक कहते हैं। इसे अंग्रेजी में स्विक्विक कहते हैं, S P I C U L E, स्विक्विल कहते हैं। जो कोरोना तक पहुंच जाती है, जो कहां तक पहुंचती है? कोरोना तक। देख रहे हैं, जो कोरोना तक पहुंच जाती है। कभी-कभी इस मंडल में तीव्र गहनता का प्रकाश उत्पन्न होता है जिसे सौर ज्वाला कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं? यहीं पे तीव्र गहनता का प्रकाश उत्पन्न होता है जिसे हम सौर ज्वाला के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं उसे? सौर ज्वाला कहते हैं, सोलर फ्लेयर कहते हैं। इस ज्वाला जो होती है, सौर ज्वाला जो होती है, उसमें यक्स तथा गामा किरणें निकलती हैं। इसमें पदार्थ का औसतन 800 किलोमीटर प्रति सेकंड की दर से बाहर फेंका जाता है। लिखिएगा 800 किलोमीटर, 800 किलोमीटर प्रति सेकंड की दर से पदार्थ को बाहर की तरफ फेंका जाता है। और वर्णमंडल का प्रारंभ प्रकाश मंडल की ऊपरी परत से होता है, जहां पे ऋणात्मक हाइड्रोजन कम हो जाते हैं। आइए यहां से कुछ बातें बताएं जो ये सौर ज्वाला, आइए इसको पहले स्क्रीनशॉट इसका ले लीजिएगा ताकि आप थोड़ा सा साफ हो जाए डिस्प्ले, ताकि और अच्छे से समझ में आए। ले लिया आपने? देखिए यहाँ पे जो सौर ज्वाला निकलती है, यहाँ से क्या निकली? सौर ज्वाला। जो सौर ज्वाला निकलती है, ये सौर ज्वाला जब पृथ्वी की कक्षा के पास पहुंचती है, कभी-कभी वहां से निकलती है और पृथ्वी की कक्षा के पास जब पहुंचती है तो फिर वहां पहुंचने के बाद ये हमारी पृथ्वी के पास पहुंचती है, भूम जैसे हमारी पृथ्वी हो गई, ये इसका जीरो डिग्री हो गया, यहाँ पहुंचने पर टकराती है, कुछ उत्तरी गोलार्ध की तरफ जाती है, कुछ दक्षिणी गोलार्ध, माने कुछ नॉर्थ में जाती है और कुछ साउथ में। जो नॉर्थ में जाती है उसे अरोरा, जो उत्तरी ध्रुव की तरफ जाती है उसे अरोरा बोरियालिस कहते हैं। लिख लीजिएगा अरोरा, अरोरा ना, रुक जाइए, इसे अरोरा कहते हैं ना, अरोरा नहीं, अरोरा, अरोरा ये हो जाएगा आपका aurora, aurora borealis, aurora बोरी, अरोरा बोरियालिस कहते हैं, ये पूरा ल है, अरोरा बोरियालिस कहते हैं। जबकि दक्षिण में जो जाता है उसे अरोरा ऑस्ट्रेलिस कहते हैं। जो दक्षिण तरफ जाता है उसे अरोरा ऑस्ट्रेलिस, ऑस्ट्रेलिस कहते हैं। देखिए जब ये सौर ज्वाला आती है, यहाँ पे जीरो डिग्री टकराती है, मतलब टकराती नहीं, इसके ऊपर एक अभी बताएंगे जब हम लोग पृथ्वी पढ़ाएंगे, इसके चारों तरफ एक मैग्नेटिक 400 किलोमीटर घेरा होता है। यहाँ पे सौर ज्वाला पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण शक्ति की वजह से यहाँ पहुंचती है। फिर हम दो भागों में जाती है, उत्तरी और दक्षिणी। जो उत्तरी ध्रुव की तरफ जाती है उसे ऑरोरा बोरियालिस कहते हैं, जो दक्षिणी ध्रुव की तरफ जाती है उसे ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस कहते हैं। यह चमक 75 से, यह जो चमक होती है इसकी, यह 75 से लेकर 300 किलोमीटर की, 300 किलोमीटर की ऊंचाई तक दिखाई देती है। 75 से 300 किलोमीटर की ऊंचाई तक दिखाई देती है। अब जैसे आपने पढ़ा होगा कि ध्रुवों पर 6 महीने के दिन होती है और 6 महीने की रात होती है, और जब 6 महीने की दिन होती है, 6 महीने की रात होती है, तो वहां के लोग कैसे देखते हैं? तो जी हाँ, वहां के लोग जो दे, देखते हैं उसका सबसे बड़ा काम यह है क्या कि ओरियालिस, ऑरोरा बोरियालिस और ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस, इसी के प्रकाश की वजह से वहां पे लोग देख पाते हैं। इसलिए आप सभी लोग इस तथ्य को, इन सभी टॉपिकों को जानते रहिएगा। इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब हम लोग को पढ़ना है कोरोना। कुछ दिन पहले आप लोगों ने कोरोना के बारे में सुना होगा। कोरोना से भारत में पहली लाकबंदी हुई, लॉकडाउन हुआ, ट्रेनें बाधित रही, प्लेन बाधित रहा, बसें बंद हो गई। तो आज उसी के बारे में, उसी से कोरोना को पढ़ेंगे कि उसके छायाचित्र के नाम पर कोरोना जैसा वायरस दिखता है, इसलिए उसका नाम कोरोना पड़ा था। चलिए इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, उसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं। ठीक है, चलिए आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे कोरोना, जिसे प्रभामंडल कहते हैं। तीसरा पढ़ना है जिसे कोरोना या प्रभामंडल कहते हैं। इसे कोरोना को ही प्रभामंडल के नाम से जाना जाता है। यह जो सूर्य के वायुमंडल का सबसे बाहरी आवरण है, जो वर्णमंडल के ऊपर पाया जाता है। इसका विस्तार कई मिलियन किलोमीटर तक पाया जाता है। बाहर की ओर ये क्षीण होकर आयन तथा इलेक्ट्रॉन की पवनों से परिवर्तित होता रहता है। और जो सौरमंडल से होकर प्रवाहित होने वाली इस पवन को सौर पवन या सोलर विंड कहा जाता है। कोरोना से लाल रंग की लपटें चाप का निर्माण होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से लाल रंग की जो लपटें होती हैं चाप की तरह, उसी का निर्माण होता है। कोरोना में प्रवेश करते हैं, जिसे हम प्रोमिनेंस कहते हैं। इस इतना आप लोग को नहीं लिखना है। तो चलिए यहाँ तक जो सूर्य के बारे में था वो हमने आपको बता दिया, समझा दिया। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो अगर आप लिखना चाहें तो लिख लीजिएगा। जैसे एक तथ्य आपका है कि सूर्य से जो पृथ्वी की अधिकतम दूरी है, अगर अधिकतम दूरी कहेगा, अगर जैसे अधिकतम दूरी अगर सूर्य से पृथ्वी की जो अधिकतम दूरी से अगर हम प्लस बताएं तो यह है पंद्रह दशमलव दो एक करोड़ किलोमीटर, पंद्रह दशमलव दो एक करोड़ किलोमीटर है।
ठीक, अगर हम देखा जाए पृथ्वी से मध्यम दूरी, अगर बराबर देखा जाए इक्वल दूरी कितनी है तो चौदह दशमलव नौ आठ करोड़ किलोमीटर है। अगर देखा जाए सबसे न्यूनतम दूरी कितनी होती है तो चौदह दशमलव सात, चौदह दशमलव सात ज़ीरो करोड़ किलोमीटर है। माने पृथ्वी से सूर्य की अधिकतम दूरी पंद्रह दशमलव दो एक करोड़ किलोमीटर है और औसत दूरी अगर पूछा जाए तो पंद्रह, चौदह दशमलव नौ आठ लगभग मतलब पंद्रह करोड़ किलोमीटर है, जबकि वहीं न्यूनतम चौदह दशमलव सात ज़ीरो करोड़ किलोमीटर न्यूनतम है। ठीक है, अगर पृथ्वी का प्रकाश, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक 500 सेकंड में पहुंचता है, कितने में? 500 सेकंड, अर्थात 8 मिनट 16 सेकंड, कहीं 18 सेकंड मिल जाता है, कहीं 14 सेकंड मिल जाता है, तो लगभग ये 500 सेकंड में पहुंचता है। यदि सूर्य को खोखला कर दिया जाए तो उसमें 13 लाख पृथ्वियां समा सकती हैं। सूर्य के जो सतह का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस होता है, ये भी आपको दिखा दिया। सूर्य की आयु जो है वो 5 बिलियन वर्ष है। सूर्य का जो परिक्रमण काल है वो 25 करोड़ वर्ष है। ठीक, अब जैसे प्रकाश वर्ष, देखिए सूर्य की जो चाल है, अगर सूर्य के प्रकाश की चाल, तो अगर आप लिखना चाहे लिख लीजिएगा, प्रकाश की चाल दो होती है। ये प्रकाश की जो चाल होती है वो होती है तीन गुणे दस घाते पांच कर दिया तो किलोमीटर प्रति सेकंड हो गया। अगर इसे मीटर प्रति सेकंड करना है तो तीन गुणे दस घाटे आठ मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा, ये प्रकाश की चाल हो जाएगी। अगर एक प्रकाश वर्ष पूछा जाए, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले, जितने लोग लाइव देख रहे हैं वीडियो को वैसे सभी लोग इसकी स्क्रीनशॉट ले लें, उसके बाद तब हम लोग आगे बताते हैं कि अगर हम एक प्रकाश वर्ष की बात करें तो वो आप लिख लीजिएगा, एक प्रकाश वर्ष बराबर एक लाइट ईयर बराबर नौ दशमलव चार पाँच गुणे दस घाते तेरह किलोमीटर बराबर एक प्रकाश वर्ष होता है। जबकि एक पार्सेक, जबकि एक पार्सेक, एक जो पार्सेक होता है वो होता है तीन दशमलव छः लाइट ईयर, तीन दशमलव छः लाइट ईयर माने प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग जानते रहेगा जो परीक्षाओं में कई बार पूछा या बार बार परीक्षाओं में पूछा जाता है। इसलिए इस तथ्य को अगर आप जानते रहेंगे तो भविष्य में यहाँ से कभी न गलती होगी, न भविष्य में कभी कोई दिक्कत होगी, न कभी कोई समस्या होगी। और आपके मन में अगर कोई प्रश्न आ रहा हो, कोई सवाल आ रहा हो, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आज हम लोगों ने सौरमंडल में सूर्य को पढ़ लिया, सूर्य से जुड़ी हुई उन महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ा जो परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। और फिलहाल अगर आपको अभी भी कोई समस्या रहती है तो आप पूछ सकते हैं। जैसे अगर पूछा जाए कि सूर्य की कुल आयु, अभी इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि हम आगे बढ़ाएं, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए सभी लोग, जो लोग भी पेड क्लास के मेंबर हैं वे सभी इसकी स्क्रीनशॉट ले लें। देखिए जैसे पूछा जाए सूर्य की कुल आयु, तो अगर कुल आयु पूछा जाए, अगर सूर्य की कुल आयु पूछा जाए तो कितनी है? दस अरब वर्ष है, दस अरब वर्ष है। सूर्य की कुल आयु दस अरब वर्ष है। अगर वर्तमान आयु पूछा जाए, अगर सूर्य की वर्तमान आयु पूछा जाए तो चार दशमलव सात अरब वर्ष है। ठीक, सूर्य पर ऊर्जा कैसे आती है? नाभिकीय संलयन के द्वारा। सौर कलंक कितने समय अंतराल पर आता है? सौर कलंक तो याद रखिएगा, जो सौर कलंक होता है, ये जो सौर कलंक आप देख रहे हैं, ये कितने अंतराल पर आता है? तो ग्यारह दशमलव एक वर्ष, अर्थात लगभग कहीं कहीं बारह वर्ष भी आपको मिल जाता है। मंदाकिनी से केंद्र की दूरी कितनी है? मंदाकिनी से सूर्य के केंद्र की दूरी, अगर मंदाकिनी से सूर्य के केंद्र की दूरी अगर आपको आ, आ, जानना हो, एक मिनट रुकिएगा, तो वो है बत्तीस हजार प्रकाश वर्ष। सौर ज्वाला कहाँ से प्रकट होता है? सौर ज्वाला जो होता है वो कहाँ से प्रकट होता है? वो क्रोमोस्फीयर से होता है। सौर ज्वाला कहाँ से होता है? वर्णमंडल से या क्रोमोस्फीयर से होता है। विषुवत रेखीय सौर परिक्रमण कितना होता है सूर्य का? पच्चीस दशमलव आठ दिन होता है। सौर कलंक का तापमान, एक प्रश्न आता है कि जो सौर कलंक होता है इसका तापमान क्या होता है? इसका तापमान जो होता है सौर कलंक का पैंतालीस सौ डिग्री सेल्सियस होता है। सौर कलंक कहाँ से प्रकट होता है? तो ये फोटोस्फीयर से होता है, प्रकाश मंडल से होता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने सूर्य से जुड़ी हुई उन बहुत महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ लिया, ठीक है, जो पृथ्वी या से जुड़े हुए प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं। यदि फिर भी आपके मन में कोई प्रश्न आ रहा हो, कोई समस्या आ रही हो, तो आप बेहिचक पूछ सकते हैं। लेकिन उम्मीद करते हैं कि अब यहाँ से आपके मन में कोई प्रश्न नहीं आ रहा होगा, क्योंकि जो मेन महत्वपूर्ण प्रश्न थे वो भी मैंने आपको बता दिया। बाकी जब हम लोग प्रैक्टिस सेट की सीरीज शुरू किए थे, जो आप लोग को प्रैक्टिस सेट की सीरीज जो निःशुल्क में आप लोग को मिली थी, वहां से एक बार आप उसे देख लीजिएगा, ताकि पढ़ने के बाद जब आप प्रश्नों का उत्तर देंगे तो वहां से आपको कोई समस्या ना होने पाए। और इस वीडियो पे आप अंत तक बने रहें, जहाँ पे आज हम लोगों ने सौर मंडल में केवल सूर्य को पढ़ा और सूर्य से जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ा। और ये सामान्य अध्ययन की भूगोल, विश्व भूगोल में एक महत्वपूर्ण तथ्यों में से एक है, जो हमने NCERT के अलावा अन्य किताबों का सहारा लेकर आपको ये पढ़ाया है। इसमें NCERT कक्षा ग्यारह बारह, कक्षा नौ, कक्षा सात, इन सभी की एक अग्रम, अग्रणी भूमिका रही है। उसके साथ साथ आप लोग अगर टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो सभी क्लास की नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पे मिलेगी, जहाँ पे durgeshsir सर्च करके E-Learning With Durgesh से जुड़ सकते हैं। और ऑनलाइन क्लास के लिए six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके आप online class, notes, video lecture आदि के लिए आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं। इसके बाद सूर्य एक तारा है, पृथ्वी के सबसे नजदीक का तारा सूर्य है। तो दूसरा प्रश्न है कि पृथ्वी के सबसे नजदीक सूर्य के बाद कौन सा तारा है? इसका जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे सूर्य के साथ के आठ ग्रह जिससे मिलाकर हमारा सौर मंडल होता है, जिसे हम सौर मंडल कहते हैं। इसी के साथ आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो बेहतर लगा तो लोगों तक पहुंचाइएगा। अगर आपने भी लाइक नहीं किया तो लाइक करिएगा और अपने सभी दोस्तों तक बताइएगा E-Learning With Durgesh की जीएस की जो महागाथा सीरीज चल रही है उसमें जुड़ने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।